Hello and welcome friends, Microsoft Excel सीखने की सीरीज में मैं सूरज आपका स्वागत करता हूं। यहां पर आप देख सकते हैं एक्सेल में ये कुछ टेक्स्ट लिखा हुआ है और ये अलग अलग सेल में लिखा हुआ है। आप देख सकते हैं, मैं इस पर बॉर्डर भी लगा देता हूँ। ये देखिए, ये अलग अलग सेल में लिखा हुआ है। अब हम क्या चाहते हैं कि ये एक ही जगह सारी चीजें आ जाएं लिख करके, तो इसके लिए कोई Formula है? तो बहुत सारे फॉर्मूलाज में से एक Formula है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। चलिए आइए देखते हैं इसको कैसे करेंगे। तो is equal to का निशान लगाएंगे जहां भी आपको Formula लगाना होगा। लाइक Formula हम यहाँ पे लगाना चाहते हैं तो यहाँ पे लिखा is equal to, फिर यहाँ पे देंगे टेक्स्ट ज्वाइन, तो यहाँ हमें टाइप करना होगा टेक्स्ट ज्वाइन। तो ये देखिए टेक्स्ट ज्वाइन आ चुका है। और सबसे पहले हमें क्या करना है, डीलिमिटर देना है, ठीक है। तो डीलिमिटर कैसे देंगे हम, डबल इंवर्टेड कोट्स लगाते हैं, कॉमा लगाते हैं, बंद करते हैं डबल इंवर्टेड कोट्स को। ये हो गया डीलिमिटर, ओके। कॉमा देना है और फिर लिखना है ट्रू, तो यहाँ पे ट्रू लिख दिया, फिर कॉमा देंगे और अब उस रेंज को सेलेक्ट कर लेना है जहां पर हमारा डेटा लिखा हुआ है। तो वो रेंज हमने कर लिया सेलेक्ट। आप ब्रैकेट को कर दीजिए क्लोज और एंटर प्रेस कर दीजिए। तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ये कॉमा लग करके कुछ इस तरीके से आ चुका है, सारा एक साथ आ चुका है। If you want to learn computer science join me right now, ये पूरा एक साथ आ चुका है। आप इस पर डबल क्लिक करेंगे तो ये पूरा आपको एक साथ दिखाई भी पड़ेगा। तो ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा, ठीक है। अगर आप कॉमा नहीं लगाना चाहते तो डीलिमिटर के तौर पर कुछ और भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। आइए देखते हैं डीलिमिटर के तौर पर और क्या यूज कर सकते हैं इसमें। तो यहाँ पर हमने कॉमा दिया हुआ है डीलिमिटर के तौर पे, ठीक है। तो कॉमा के बजाय और कुछ यूज कर सकते हैं या नहीं, आइए देखते हैं। तो ये डीलिमिटर के तौर पे मैं क्या करता हूँ, एक बार स्पेस देके देखते हैं ये काम करता है या नहीं। तो यहाँ पे स्पेस दे दिया, तो ये देख सकते हैं स्पेस पर भी ये काम कर जाएगा, ठीक है। तो I hope कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो आप इसे शेयर करें। Thank you for watching this video.